सब्सक्राइब नाव फॉर आल दे लीटेस्ट एंड ट्रेंडिंग अप्डेश बिग बॉस को लेकर फैंस की बीच काफी जदा क्रेज देखा गया है हाली में चैनल ने शो का टीजर रिलीस किया जिसे सल्मान खान ने अपने पन्वेल के फार्म हाउस पर शूट किया खास बात तो यह है कि इस बार बिग बॉस सीजन चौधा के नाम से नहीं बलकि बिग बॉस 2020 के नाम से प्रसारित किया जाएगा तकरीबन तीन महिने तक चलने वाला ये शो टीयार पे लिस्ट में टॉप 10 की लिस्ट में जगा बनाने में काम्याब रहता है बीदे कुस दिनों से कई सारे कंटेस्टिन का नाम सामने आ रहा है जिसमें से कहा जा रहा है कि ये लोग बिग बॉस 2020 का हिस्सा होंगे लेकिन अब शो का हिस्सा कौन होगा और कौन विजिता बनेगा ये तो वक्त ही बताएगा पर उससे पहले हम आपको बताते हैं कि आखिरकार पिछले सीजन के विजिता कौन है और अब क्या कर रहे हैं सबसे पहले विग बॉस सीजन 13 की ही बात करते हैं विग बॉस सीजन 13 को सथार्थ शुकला ने जीता था शो खत्म होने के बाद वो विग बॉस की एक अन्य कंटेस्टेंट शेनास के साथ म्यूजिक वीडियो में दिखाई दिये इसके लावा अभी नेतरी नेहा शर्मा के साथ भी सद्धा का एक म्यूजिक वीडियो हाली में रिलीज हुआ जिसका नाम रहा दिर्ग को करा रहा है और ऐसा कहा जा रहा है कि अब सद्धा शुकला अपने अपकमिंग प्रोड़क्स में काफी ज़दा बिजी है बिग बॉस सीजन 12 की बात करें तो इसको दिपिका ककड ने जीता था बिग बॉस के बाद दिपिका एक के बाद एक सीरियल में बेजी नज़र आई इस साल के शुवाद में वो सीरियल कहा हम कहा तुम में नज़र आई थी इसके लाबा वो कई सारे ब्रैंज को एंडॉस करती हुई दिखाई दे बिग बॉस सीजन 11 की बात करें तो इस सीजन को शिल्पा शिंदे ने जीता था शिल्पा ने फाइनल में हीना खान को हराया था शो जीतने के बाद शिल्पा शिंदे सुनील ग्रोवर के साथ जीयो धन धनादन शो से कॉमेडी में खुब धमाल मचाती हुई नज़र आई और तो और हाल ही में खबर ये भी आई कि वो और सुनील एक बार फिर से दर्शोकों को हसाने के लिए शो लेकर आ रहे है बिक बॉस सीजन 10 की बात की चाहे तो इसको जीता था मनवीर गुजर ने जहां मनवीर गुजर शो जीतने के बाद रातो राज स्टार बन गए मनवीर ने इसके बाद रियाल्टी शो खतरों के खिलाडी में भी हिस्सा लिया था इसके लावा उन्होंने आज की अयोध्या नाम से फिल्म भी साइन की थी बिक बॉस सीजन 9 के बात करें तो इसको जीता था प्रिंस नरूला ने बिक बॉस से पहले उन्होंने रोडीज स्प्रिट्स विला शो भी जीता था बिग बॉस के बाद प्रिंस टीवी सीरिल के साथ रियालिटी शोस में भी फियस्त है वहीं आपको बतादे हैं कि बिग बॉस सीजन आठ को जीता था गौतम गुलाटी ने गौतम गुलाटी की बिग बॉस सीजन आठ के बाद काफी ज़्यादा चर्चाओं में भी रहे अर्वनी गौहर खान बिग बॉस के बाद गौहर फिल्म बद्रिनाथ की दुलानिया और बेगम जान में नजर आई थी, इसके लावा उन्होंने टीवी शो नागिन, गटबंदन और दा ओफिस में भी काम किया, बिग बॉस सीजन 6 की बात करें तो इसको जीता था कसौटी ज डान्स रियल्टी शो नचपलिये सीजन 9 में नजर आई थी, बिग बॉस सीजन 5 की बात करें तो इसको जुही परमार ने जीता था, बिग बॉस सीजन 5 की ट्रोफी पर उन्होंने ही कबजा किया, जुही ने साल 2012 में बिग बॉस जीता और उसके बाद उन्होंने संतोशिमा कर्मफल, दाता, शनी और तंत्र में काम किया, बिग बॉस सीजन 4 की बात करें तो इसको जीता शुएता तिवारी ने, टीवी की बहूँ शुएता तिवारी को दर्शकों ने इस रियालिटी शो में काफी पसंद किया, बिग बॉस जीतने के बाद शुएता लगातार ही काम में बिजी रही, उनके मुखे सीरियल में अदालत, सजनरे छूट मत बोलो, बेगु सराय, वालवीर और मेरे डैट की धुलन शामिल है, बिग बॉस सीजन 3 की बात करें तो इसको जीता विंदू दारा सिंग ने, विंदू दारा सिंग ने बिग बॉस की सीजन 3 की ट्रॉफ सीजन 2 की बात करें तो इसको जीता था आशुतोष कौशिक में, आशुतोष कौशिक ने इस सीजन को अपने नाम किया, आशुतोष बिग बॉस से पहले MTV डोलीस का पांचवा सीजन भी जीत चुके थे, इतना है नहीं बिग बॉस के बाद आशुतोष कई सारी फिल्मों मे से जुड़ा रहा, कभी उन पर फोटोग्राफर से बद्दमीजी का आरोप लगा तो कभी कैफे के बाहर जगडा करते हुए पाई गए, अब वो लाइम लाइट से दूर हो गए हैं, बिग बॉस सीजर एक की बात करते हैं, जिसके विनर राहुल रॉय रहे, राहुल रॉय रहुल रॉय ने विग बॉस का पहला सीजन अपने नाम किया था, रहुल रॉय उस वक्त काफी ज़्यदा चर्चाओं में आये थे, जब वो भाजपा में शामिल हुए थे, रहुल ने कुछ समय पहले फिल्म आगरा की शूटिंग खत्म की है, खेर ऐसी तमापडेट्स के अब जुर रही हमारे चनल इंट्वे न्यूस के साथ और हमारे चनल को सब्सक्राइब करना ना पूलें सब्सक्राइब ना फोलें सब्सक्राइब ना फोर अल्ले लेटेस्ट एंट्रेंडिंग अपडेट्स